है in figure two positive charges. Okay, मैं इसे जूम इन कर देता हूँ यहाँ पे। Two positive charges Q2 and Q3 fixed along y axis. तो बच्चों यहाँ पे Q2 और Q3 fix हैं, यहाँ पे Q2 and Q3 y axis पे फिक्स्ड है। Exert a net force in x direction, जो कि x direction में नेट फोर्स एक्सर्ट कर रहे हैं। ओके, और किस पर कर रहे हैं वो? वो कर रहे हैं चार्ज Q1 पर exert, fix along the x axis. तो यहाँ पे चार्ज Q1 है। तो यहाँ तक के क्वेश्चन को समझ के हमें ये चीज़ पता लग रही है कि ये जो चार्ज होगा Q1 charge, ये इस पर फोर्स इस डायरेक्शन में लग रही है, राइट। तो यहाँ पर ये इसे अट्रैक्ट कर रहा होगा इस साइड, ये इसे अट्रैक्ट कर रहा होगा इस साइड। क्वेश्चन के अंदर मेंशन है कि दोनों चार्जेस जो हैं पॉजिटिव हैं, तो इसका मतलब ये चार्ज नेगेटिव होगा, ये पॉजिटिव ये पॉजिटिव तभी अट्रैक्ट होगा। So Q1 charge is negative. Okay, तो ये जो चार्ज है Q1 charge, it is negative charge. फिर आगे क्वेश्चन के अंदर ये बोल रहा है कि यहाँ पर एक पॉजिटिव चार्ज है, positive charge Q is added at x comma zero. So देखो सेकेंड फिगर के अंदर यहाँ पे बता भी रखा है, दिखा रखा है यहाँ पे कि यहाँ पर इस जगह पर एक चार्ज को ऐड करा गया है। तो हमें फोर्स बतानी है कि फोर्स क्या होगी, it will increase और shall decrease along, shall point along and so on. तो ये चार ऑप्शंस हैं हमारे पास। बच्चों ये एग्जाम्पलर का क्वेश्चन है और ये बेस्ड है कूलम्स लॉ पे और इवन फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन और फोर्स ऑफ रिपल्शन के कॉन्सेप्ट पे। तो ऑलरेडी एक फोर्स यहाँ लग रही थी जैसा हमने इस वाली फिगर में डिस्कस करा। अब इसके साथ क्या हो रहा है यहाँ पर, ये भी पॉजिटिव चार्ज है, it is it is mentioned, तो फोर्स और यहाँ पर ऐड हो जाएगी। तो जो नेट फोर्स होगी, जो पहले यहाँ पे फोर्स थी मान लो F1 थी, तो ये F1 force है जिसे मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ, ये F1 force है और यहाँ पर इसके साथ ये वाली फोर्स भी ऐड हो गई, तो नेट फोर्स हो गई F1 plus F2। So ultimately force increase हो गई। So force will increase in positive x direction. So ये पूरा पूरा क्वेश्चन था और ये इसका आंसर है। Thanks for watching students.